नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूं आपका दोस्त केबी और केबी परिवार में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम भारत व विश्व की जनजातियों से जुड़े हुए 40 महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। ये वही प्रश्न है जो पहले किसी न किसी परीक्षा में पूछे गए हैं और मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने भारत व विश्व की जनजातियों के वीडियो को देखे होंगे। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो आप लोग पहले डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पर आपको लिंक मिलेगी दोनों वीडियो की। तो आप पहले भारत और विश्व की जनजातियों के बारे में जो वीडियो है उसको देख लें, उसके बाद में इस वीडियो को कंटिन्यू करें। और यहाँ पर मैं आपसे अपेक्षा रखूंगा कि आप 40 में से कम से कम 35 प्रश्नों के सही उत्तर जरूर देंगे। तो वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, अगर वीडियो आपको पसंद नहीं आता है तो वीडियो को डिसलाइक करके हमें जरूर बताएं कि आपने वीडियो को डिसलाइक क्यों किया है। यहाँ पर आपको मेरे सारे भारत की भूगोल के वीडियो मिल जाएंगे, आप सीधे जाकर के सर्च कर सकते हैं यूट्यूब पर इंडियन ज्योग्राफी बाय केबी और वहां पर आपको सारी वीडियो मिल जाएंगे। तो चलिए अब हम लोग वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहला प्रश्न यहाँ पर है कि उत्तरी पूर्वी भारत के पहाड़ी व जंगली क्षेत्रों में निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रजातीय समूह पाया जाता है। आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं और आप वीडियो को पॉज करके इन सारे प्रश्नों को अटेम्प्ट करें और स्वयं इनका उत्तर देने का प्रयास जरूर करें। तो यहाँ पर हमारा सही उत्तर होगा सी, यानी कि मंगोलाइड। मैंने आपको बताया था कि उत्तर भारत या पश्चिम भारत की बात करें तो वहां पर जो आपको लोग मिलेंगे, मान लीजिए पूरा हमारा भारत हुआ तो ये उत्तर पश्चिम में आपको मिलेंगे, ये कॉकेसाइड होंगे। उसके अलावा उत्तर पूर्व में ये मंगोलाइड हैं और जो हमारे दक्षिण भारत के लोग हैं इन्हें हम लोग रहते हैं रखते हैं किसमें, ऑस्ट्रेलाइड श्रेणी में। तो ये चीजें आपको याद होनी चाहिए। अगला हमारा प्रश्न है कि भारत की निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति से संबंधित है। तो ये भी मैंने आपको बताया था कि जो हमारे संथाल हैं, इसके अलावा चेंचू हैं, मलायन हैं, यरुआ, उराव, मुंडा हैं, ये सारी जो जनजातियां हैं ये मुख्य रूप से प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड या इन्हें हम लोग प्रोटो द्रविड़ भी कहते हैं, इनसे संबंधित हैं। तो आपसे पूछा जा सकता है प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड या प्रोटो द्रविड़, तो दोनों में आपको याद रखना है। और इसमें हमारी है संथाल। कौन सी? संथाल। हमारी थारू जनजाति कहाँ की है? ये हमारे थार के मरुस्थल से जुड़ी हुई है। तो यहां पर सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन सी हमारा करेक्ट होगा। अगला हमारा प्रश्न है कि भारत में एकमात्र मानवाभ कपि पाया जाता है, वह कौन सा है? तो ये थोड़ा सा जनजातियों से अलग प्रश्न है, लेकिन आप इसका उत्तर चाहें तो दे सकते हैं। और यहाँ पर जो हमारा सही उत्तर होगा वह होगा ऑप्शन डी, यानी कि जो असम क्षेत्र में हमारे श्वेताभो गिबन नाम का एक बंदर पाया जाता है, ये प्रारंभिक मानवाभ कपि होते हैं। और दुनिया में सबसे पहले मानव की उत्पत्ति किस महाद्वीप पे हुई थी? तो ये हमारे हुई थी अफ्रीका महाद्वीप पे। तो ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट होगा।
अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में जनजातीय समुदाय की पहचान नहीं की गई है? तो ये 2011 की जनगणना के अनुसार पूछा गया है और जो 2011 की जनगणना हुई थी उनमें से हमारे कुल मिलाकर के पाँच राज्य ऐसे हैं जहाँ पर आपको जनजाति नहीं मिलेगी। तो आपको ये याद रखना है। पहला राज्य हमारा कौन सा हो गया? पंजाब। उसके बाद में कौन सा हो गया हमारा? हरियाणा। उसके बाद में हमारा हो गया चंडीगढ़, फिर हमारा हो गया दिल्ली, और इसके अलावा एक हमारा कौन सा है? पुडुचेरी। तो इसमें दिल्ली, पुडुचेरी और चंडीगढ़ ये हमारे केंद्र शासित हैं। जो हमारे राज्य हैं उनमें केवल दो राज्य हैं, पंजाब और हरियाणा, जहां पर 2011 की जनगणना के अनुसार, ध्यान रखना है 2011 की जनगणना के अनुसार कोई जनजातीय समुदाय नहीं है। तो ऑप्शन सी हमारा यहां पर करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है कि कौन सी जनजाति दिवाली को शोक के त्योहार के रूप में मनाती है? तो ये मैंने आपको बताया ही था, ये हमारी है थारू जनजाति, जो मुख्य रूप से कहाँ पर आपको मिलती है? उत्तराखंड में। इसके अलावा जो हमारे तराई का क्षेत्र है उत्तर प्रदेश में, वहां पर भी आपको थारू जनजाति देखने को मिलेगी। अगला प्रश्न है कि थारू लोगों का निवास कहाँ पर है? तो ये मैंने अभी आपको बताया, निवास इनका है उत्तर प्रदेश में। अगला हमारा सवाल है कि निम्न में से कौन सी धौलाधर श्रेणी की प्रमुख जनजाति है? क्या पूछा जा रहा है? धौलाधर श्रेणी की प्रमुख जनजाति कौन सी है? तो धौलाधर श्रेणी आपको कहां पर है ये सबसे पहले पता होना चाहिए। तो धौलाधर श्रेणी आपको मिलेगी हिमाचल प्रदेश में, और हिमाचल प्रदेश में जो जनजाति मिलती है उसे हम कहते हैं गद्दी। गद्दी के अलावा एक और कौन सी होती है? बकरवाल। ये हमारे ऊंचाई पर हमेशा पहाड़ों पर रहते हैं और कभी-कभी ये पूरे सप्ताह पहाड़ों पर ही रहते हैं, कोई काम नहीं होता है तो ये पहाड़ से नीचे उतर के नहीं आते हैं। तो ऑप्शन बी हमारा यहाँ पर करेक्ट होगा। अगला हमारा प्रश्न है कि गद्दी लोग कहाँ के निवासी हैं? तो ये मैंने अभी आपको बताया, गद्दी लोग हमारे हैं हिमाचल प्रदेश के। अगला प्रश्न है कि संथाल निवासी हैं, तो संथाल हमारे निवासी कहाँ के हैं? पूर्वी भारत के। संथाल हमारे कहाँ पर पाए जाते हैं? ये आपको मिलेंगे झारखंड में। इसके अलावा कहाँ पर मिलेंगे? बिहार में। फिर आप जाएंगे पश्चिम बंगाल में, उड़ीसा में। इसके अलावा जो हमारे पूर्वी राज्य हैं वहाँ पर त्रिपुरा में आपको ये मिलेंगे। तो सही उत्तर क्या होगा? पूर्वी भारत। यहाँ पर अगर उत्तरी भारत होता या उत्तरी पूर्वी भारत होता तब भी वह हमारा ऑप्शन सही होता। तो ऑप्शन डी हमारा यहाँ पर करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है कि निम्नांकित में से कौन सुमेलित नहीं है? यहां पर आपको बताना है कि कौन सा हमारा सुमेलित नहीं है। तो भील आपको गुजरात में मिल जाएंगे, जौनसारी आपको उत्तराखंड में मिलेंगे, खासी मेघालय में, ये तो आपको याद ही होगा। लेकिन जो हमारे संथाल होते हैं ये आपको नहीं मिलेंगे। कहां पर? छत्तीसगढ़ में। मैंने आपको बताया था झारखंड, बिहार, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा और त्रिपुरा, यहां पर आपको मिलते हैं संथाल। तो आपको ये याद रखना है। तो यहां पर हमारा ऑप्शन सी करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है कि ऋतु प्रवास कौन सी जनजाति करते हैं? कौन सी ऋतु प्रवास कौन सी जनजाति करते हैं? तो मुख्य रूप से जो ऋतु प्रवास होता है ये हमारी भूटिया जनजाति करते हैं। कौन सी? भूटिया जनजाति। अब यहाँ पर आपको गलती नहीं करनी है, भूटिया हमारी कहाँ पर पाई जाती है? सिक्किम और पश्चिम बंगाल में। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं भूटिया की, किसकी? भोटिया की। तो ये आपको मिलेंगे उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में, यहाँ पर आपको मिलेंगे भोटिया। तो भोटिया और भूटिया ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, एक बार फिर बता रहा हूं, गलती मत करिएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला हमारा प्रश्न है कि बोडो कहाँ के निवासी हैं? यहाँ पर पूछा जा रहा है बोडो कहाँ के निवासी हैं। तो बोडो मुख्य रूप से आपको मिलेंगे गारो की पहाड़ियों पर। कहाँ पर? गारो की पहाड़ियों पर। एक चीज और याद रखिएगा कि ये जो बोडो समुदाय वाले लोग होते हैं ये बहुभाषी होते हैं। कौन सी? बहुत सारी भाषाओं का इनके पास ज्ञान होता है। तो ऑप्शन ए हमारा यहाँ पर करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है कि गारो निवासी नहीं है। तो गारो के बारे में यहाँ पर आपको बताना है कि गारो जो हमारे होते हैं ये कहाँ के निवासी हैं, सॉरी नहीं है। तो यहाँ पर गारो आपको मिलेंगे असम में, इसके अलावा आपको मिलेंगे मेघालय में, इसके अलावा आपको कहाँ पर मिलेंगे ये मिजोरम में, लेकिन मणिपुर में आपको गारो नहीं मिलेंगे। तो इसीलिए ऑप्शन बी हमारा यहाँ पर करेक्ट होगा। अगला हमारा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति केरल में पाई जाती है? तो आपको याद रखना है एक जो हमारी जनजाति है केरल में पाई जाती है, इसका नाम है चेंचू। क्या नाम है? चेंचू जनजाति आपको मिलेगी केरल में। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो भारत में मैंने आपको बताया था कि 2011 की जनगणना के पहले गोंड जनजाति सबसे बड़ी थी, लेकिन 2011 की जनगणना के बाद में हमारी भील सबसे बड़ी जनजाति है। तो इसीलिए ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट होगा। अगला सवाल है कि टोडा जो जनजाति होती है ये कहाँ पर निवास करती है? तो टोडा जनजाति मुख्य रूप से नीलगिरी की पहाड़ियों पर पाई जाती है, जो कि कहाँ पर है? तमिलनाडु में। तो ऑप्शन सी हमारा यहाँ पर करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित जनजातियों में कौन बहुपति विवाह की प्रथा को मानता है? इनमें से आपको बताना है कि कौन सी जनजाति है जो बहुपति विवाह की प्रथा को मानता है, यानी कि एक लड़की के कई सारे पति हो सकते हैं, ऐसा प्रथा है हमारे किस जनजाति में? ये हमारे हैं टोडा जनजाति। कौन सी? टोडा, जो आपको मिलेंगे गारो की पहाड़ियों पर। तो ऑप्शन यहाँ पर हमारा डी सही होगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? यहाँ पर आपको बताना है, लेकिन अब ये हमारे सारे जो हैं ये हमारी जनजातियाँ नहीं हैं, ये मुख्य रूप से हमारे त्यौहार हैं। तो यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है। तो याद रखिएगा बिहू आपको मिलेगा असम में, पोंगल मिलेगा तमिलनाडु में, बैसाखी मिलेगा पंजाब में, लेकिन जो ओणम होता है ये हमारा होता है केरल में। तो अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं त्योहारों के ऊपर एक वीडियो बना दूं जिसमें सारे त्यौहार हों, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर आप लोग चाहेंगे तो भारत के जो प्रमुख त्यौहार हैं प्रमुख राज्यों के, उनके बारे में एक वीडियो मैं जरूर बनाऊंगा। तो इसीलिए ऑप्शन बी हमारा यहाँ पर सही होगा, ओणम मनाया जाता है केरल में। अगला हमारा प्रश्न है कि भील जनजाति कहाँ पर पाई जाती है? किसके बारे में पूछा जा रहा है? भील जनजाति कहाँ पर पाई जाती है? तो भील जनजाति आपको असम में नहीं मिलेगी, झारखंड में नहीं मिलेगी, पश्चिम बंगाल में नहीं मिलेगी, लेकिन महाराष्ट्र में ये आपको मिलेगी। मुख्य रूप से जो भील जनजाति हमारी होती है ये आपको मिलेगी कहाँ पर? गुजरात में।
मध्य प्रदेश में मिल जाएगी, छत्तीसगढ़ में मिल जाएगी, राजस्थान में मिल जाएगी। इसके अलावा आपके कुछ पूर्वोत्तर राज्यों में जो बांग्लादेश से सटे हैं वहाँ पर भी आपको ये मिल जाएगी, लेकिन असम, झारखंड, पश्चिम बंगाल में भील जनजाति नहीं मिलती है। तो इसीलिए ऑप्शन डी हमारा यहाँ पर करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है कि जो सहरिया जनजाति है वह कहाँ पर निवास करती है। यहाँ पर आपको बताना है सहरिया जनजाति के बारे में। तो सहरिया जो हमारी जनजाति है ये सर्वाधिक मिलती है हमारे राजस्थान में। कहाँ पर? राजस्थान में। अगला हमारा प्रश्न है कि भारत में जो जनजातियों का निर्धारण किया जाता है उसका आधार क्या है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो आपको याद रखना है कि सांस्कृतिक विशेषीकरण और विभिन्न आवासों के आधार पर इनका जो होता है वह निर्धारण किया जाता है। तो ऑप्शन ए हमारा यहाँ पर करेक्ट होगा। जनजातियों का निर्धारण कौन करता है? ये शक्ति हमारे राष्ट्रपति के पास होती है। अगला प्रश्न है कि भारत की सबसे आद्य या सबसे प्राचीन जनजाति कौन सी है? तो मैंने आपको बताया था कि ये हमारी है जरावा। यहाँ पर जारवा हो गया है तो ये प्रिंटिंग मिस्टेक है। ये हमारी है जरावा जनजाति, जो कि आपको मिलेगी कहाँ पर? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। और ये भारत की सबसे प्राचीन जनजाति है। अंडमान की बात आई है तो मैं आपको एक बार फिर सेंटिनल के बारे में बता देना चाहता हूँ, क्योंकि काफी ज्यादा न्यूज में है सेंटिनल, तो इसे आपको याद रखना है। जो सेंटिनलीज हमारी जनजाति होती है वह भी अंडमान और निकोबार पर ही मिलती है। अगली हमारी अगला हमारा प्रश्न है कि झूमिंग करते हैं। अब झूमिंग क्या होता है? झूमिंग का मतलब झूमना नहीं है कि पी लिया उसके बाद में झूम रहे हैं। झूमिंग का मतलब होता है यह एक प्रकार की कृषि होती है। क्या होती है? इसे हम लोग झूम कल्टीवेशन भी कहते हैं या इसे हम लोग स्थानांतरण कृषि भी कहते हैं। झूमिंग का मतलब क्या होता है कि मान लीजिए आप जहाँ पर रहते हैं वहाँ पर जंगल है, तो आप क्या करेंगे, खेती के लिए आपके पास जगह नहीं है तो आप कुछ स्थान लेंगे, उनके पेड़ों को काट देंगे और उनकी पत्तियों वत्तियों को जला देंगे और यहीं पर कुछ दिनों तक खेती करेंगे, चार पाँच सालों तक। फिर जब ये हमारी बंजर हो जाएगी फिर आप आगे करेंगे। तो इस प्रकार से जंगलों को काट करके जगह को बदल बदल करके जो कृषि की जाती है उसे हम लोग कहते हैं झूमिंग कृषि या झूम कल्टीवेशन या स्थानांतरण, बहुत सारे इसके नाम हैं। तो ये हमारी जो झूमिंग कृषि होती है ये मुख्य रूप से करते हैं खासी, जो खासी हिल के पास पाए जाते हैं लोग, वह इसको मुख्य रूप से करते हैं। तो यहाँ तक हमने भारत की जनजातियों के बारे में डिस्कस किया। एक और प्रश्न सेंटिनलीज के बारे में मैंने आपको बताया, तो ये हमारा होगा अंडमान में। अब अगला जो हमारा प्रश्न है ये हमारा है विश्व की जनजातियों से। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि किस प्रजाति के सदस्यों की संख्या सर्वाधिक है। मैंने आपको प्रजातियों के बारे में बताया था और आपको ये भी बताया था कि विश्व में सर्वाधिक जो सदस्य पाए जाते हैं वह हमारे काकेशियाई या कॉकेसाइड प्रजाति के हैं, तो इसीलिए ऑप्शन डी हमारा यहाँ पर करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है कि जिप्सी लोगों का मूल स्थान कहाँ पर है? किनका? जिप्सी लोगों का मूल स्थान कहाँ पर है? तो जिप्सी लोगों का जो मूल स्थान है वह होता है भारत में। मूल स्थान था, अब जिप्सी हमारे नहीं पाए जाते हैं, याद रखना है, अब भारत में जिप्सी नहीं पाए जाते हैं, लेकिन पहले जो इनका मूल स्थान था वह हमारा कहाँ पर था? भारत में था। तो ये आपको याद रखना है।
अगला हमारा प्रश्न है कि अफ्रीका की मूलभूत जो जनजाति होती है पिग्मी, वह किस नदी घाटी में पाई जाती है? तो ये तो मैंने आपको बताया था कि ये आपको मिलती है कांगो नदी घाटी में, और कांगो हमारी वही नदी है जो विषुवत रेखा को दो बार काटती है, या आप कह सकते हैं विषुवत रेखा हमारे कांगो नदी को दो बार काटती है। अगला हमारा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से पिग्मी किस प्रदेश में पाए जाते हैं? पिग्मी के बारे में पूछा जा रहा है कि ये आपको किस प्रदेश में मिलते हैं। तो पिग्मी आपको मिलेंगे कहां पर? हमारे विषुवत रेखीय वनों में। तो यहाँ पर आपको याद रखना है, जैसा कि मैंने आपको बताया विषुवत रेखा गुजरती है तो इसीलिए यहाँ पर विषुवत रेखीय वन भी पाए जाते हैं। तो आपसे तीन प्रकार से प्रश्न पूछा जा सकता है। पूछा जा सकता है पिग्मी कहाँ पर पाए जाते हैं, तो वहां पर आपके सामने महाद्वीप होंगे, तो महाद्वीपों में होगा हमारा अफ्रीका, नदी घाटी में पूछा जाएगा तो कांगो, और अगर वनों के क्षेत्र में पूछा जाएगा तो ये हमारा होगा विषुवत रेखीय वनों में। तो आपको इसीलिए गलती नहीं करनी है, प्रश्नों के सारे डायमेंशन को कवर करते हुए चलना है। अगला हमारा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन घुमक्कड़ नहीं है? तो यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि पिग्मी जो होते हैं ये मुख्य रूप से संग्राहक होते हैं, शिकारी होते हैं और ये वृक्षों पर निवास करते हैं, तो इसीलिए ऑप्शन ए हमारा यहाँ पर करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी सही सुमेलित नहीं है? तो एस्किमो कनाडा में पाया जाता है, उरान जापान में आपको मिलता है, इस सॉरी यहाँ पर प्रश्न में थोड़ी सी गलती है, यहाँ पर बताना है कि कौन सही सुमेलित नहीं है। एस्किमो आपको कनाडा में मिलेगा, उरान आपको जापान में मिलेगा, लैप्स आपको भारत में नहीं मिलेगा, ये तो यूरोप में मिलेगा, गोंडा गोंड मिलेंगे अफ्रीका में। तो यहाँ पर मेरे हिसाब से जो सही उत्तर होगा, इसमें सही उत्तर कोई नहीं है, इसमें सारे गलत मैचिंग है। एस्किमो की बात करें तो कनाडा में ये मिलता, सारे सही मैचिंग है। उरान आपको जापान में ही मिलता है, लैप्स आपको मिलता है यहाँ पर, ये दोनों थोड़ा सा कंफ्यूजन है। देखिए लैप्स आपको कहाँ पर मिलते हैं, ये मैंने आपको बताया था यूरोप में, और गोंड आपको मिलते हैं भारत में। तो इसीलिए यहाँ पर दोनों उत्तर सही होंगे। कौन से? दोनों उत्तर यहाँ पर सही होंगे। अगला हमारा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है? यहाँ पर आपको बताना है कि निम्न में से कौन से सही सुमेलित है। तो सही सुमेलित यहाँ पर कौन सा है? यहाँ पर सही सुमेलित है बुशमैन, जो कि मिलता है कालाहारी में, एस्किमो अमेजन बेसिन में नहीं मिलता है, पिग्मी इरावदी नदी बेसिन में नहीं, कांगो में मिलता है, बुंदू ये आपको कहाँ पर मिलता है? अरब में, और बुशमैन आपको मिलता है कालाहारी में। तो इसीलिए ऑप्शन डी होगा। और यही बुशमैन जो होते हैं, जो हमारे चींटियों यानी कि जो आपको पेड़ों पर मिलते हैं लाल रंग की चींटियां, बड़े-बड़े जो घोंसले बना के रहती हैं, उनको ये लोग खाते हैं। ये लोग क्या करते हैं, ऐसे कढ़ाई लेंगे या तवा लेंगे और तवा पे ला करके उनके झोंझले को ऐसे, जो उनका घोंसला होगा उसको ला करके ऐसे पटक देंगे और उससे जो गिरेंगे उसको वहीं पर फ्राई करके और वो लोग उससे नमकीन की तरह से खाते हैं। अगला हमारा प्रश्न है कि एस्किमो निवासी कहाँ पर के हैं? तो ये हमारे हैं कनाडा के। अगला हमारा प्रश्न है कि वह बड़ा द्वीप जहाँ एस्किमो रहते हैं, तो एस्किमो दुनिया के सबसे बड़े द्वीप पर पाए जाते हैं, जो कि हमारा कौन सा है? ग्रीनलैंड। ग्रीनलैंड की लोकेशन तो आपको पता ही होगी। अगला हमारा प्रश्न है कि सेमांग लोग कहाँ के घने उष्णकटिबंधीय वनों में रहते हैं? तो ये आपको मिलेंगे मलेशिया में। सेमांग के बारे में मैंने आपको बताया था कि ये आपको मिलेंगे मलेशिया में, या मलाय प्रायद्वीप भी इसे आप कह सकते हैं। अगला हमारा प्रश्न है कि जूलू जनजाति का संबंध किससे है? तो जूलू जनजाति आपको मिलेंगी अफ्रीका के दक्षिण अफ्रीका देश में। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है। तो बुशमैन दक्षिण अफ्रीका संघ, मसाई केन्या बताया जा रहा है, एनु जापान में मिलते हैं, पापुआंस न्यूगिनी में मिलते हैं, लेकिन जो बुशमैन होते हैं ये दक्षिण अफ्रीका संघ में नहीं मिलते हैं, ये मिलते हैं कालाहारी में, इसीलिए ऑप्शन बी हमारा यहाँ पर करेक्ट होगा। अगला हमारा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर आपको बताना है कौन सा सही सुमेलित नहीं है। पूछा जा रहा है आपसे कि जो किर्गीज होते हैं ये आपको कहाँ पर मिलते हैं? कौन से किर्गीज आपको कहाँ पर मिलते हैं? मध्य एशिया में, सही बात है। मसाई आपको कहाँ पर मिलेंगे? पश्चिम अफ्रीका में, गलत बात है। रेड इंडियन उत्तरी अमेरिका, एस्किमो ग्रीनलैंड। तो इसीलिए हमारा यहाँ पर बी उत्तर सही होगा। मसाई के बारे में मैंने आपको बताया था कि ये मुख्य रूप से कहाँ पर मिलते हैं? केन्या में, तंजानिया में और युगांडा में। तो इसीलिए ऑप्शन बी हमारा यहाँ पर करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है कि इन्यूट लोग नहीं पाए जाते हैं। क्या पूछा जा रहा है कि जो इन्यूट होते हैं वह नहीं पाए जाते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहूंगा, इन्यूट की अगर हम बात करें तो जो हमारी एस्किमो होती है, जो हमारी एस्किमो होती है, इसी का एक छोटा सा सब डिवीजन है इन्यूट। इसी प्रकार से इनके एक सब डिवीजन और है जिसे हम लोग कहते हैं यूपीक। क्या कहते हैं इसे हम? यूपीक। तो आपको ध्यान रखना है इन्यूट और यूपीक। अगर हम बात करते हैं इन्यूइट की, इन्यूट या इनुइट इसे कहते हैं, तो ये आपको मिलता है अलास्का में, कनाडा में और ग्रीनलैंड में। लेकिन अगर हम बात करते हैं यूपीक की, तो ये आपको कहाँ पर मिलते हैं? ये आपको मिलेंगे पूर्वी रूस में। तो इसीलिए थोड़ा सा क्लासिफिकेशन आपको याद रखना है। एस्किमो को हम लोग इन्यूइट भी कह सकते हैं या इसके अलावा यूपीक भी कह सकते हैं। तो दोनों तरीके से आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर इन्यूट लोग कहाँ पर नहीं मिलते हैं? ये आपको नहीं मिलेंगे कहाँ पर? मैक्सिको में। तो सही उत्तर क्या होगा? डी। अगला हमारा प्रश्न है कि लैप्स जनजाति के लिए प्रसिद्ध कौन सा है? लैप्स के बारे में मैंने आपको बताया ही था कि ये आपको मिलेंगे कहाँ पर? स्कैंडिनेविया में। कहाँ पर? ये जो हमारे टुंड्रा वन प्रदेश पाए जाते हैं वहां पर आपको मिलेंगे लैप्स। और वीडियो का आज हमारे आखिरी प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो माओरी आपको मिल जाएगा न्यूजीलैंड में। मसाई के बारे में पूछा जा रहा है, बुशमैन तो कालाहारी में मिलेगा, मसाई आपको मिलेगा कहाँ पर मैंने बताया था? ये मैंने आपको बताया था केन्या, युगांडा और तंजानिया में। तो इसीलिए ऑप्शन बी हमारा यहाँ पर इनकरेक्ट होगा, इसलिए यह सही होगा। तो इस तरह से हमने 40 प्रश्नों को डिस्कस किया। आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मुझे पता है कि आप में से बहुत कम लोग होंगे जो यहाँ तक वीडियो को देखे होंगे। किसी के पास इतना समय होता ही नहीं है कि वो 40 प्रश्नों को देख सके, लेकिन जिन लोगों ने यहाँ तक देखा है मैं उम्मीद करूंगा कि वो लोग कमेंट करके जरूर बताएंगे। और जितने लोग कमेंट करके बताएंगे कि उन्होंने कितने प्रश्नों का सही उत्तर दिया, मैं समझूंगा कि उतने लोगों ने इस वीडियो को यहाँ तक झेला है। तो वीडियो को आपने समय दिया उसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for listening. जय हिंद, जय भारत। पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।